सो हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आज के वीडियो में। स्टार्ट करने वाले हैं आज के वीडियो को, और आज का वीडियो एक कमेंट रिक्वेस्ट पे होने वाला है। काफ़ी दिन बाद ऐसे वीडियो आ रहा है। हाँ, तो आज का वीडियो कमेंट रिक्वेस्ट पे होने वाला है। सबसे पहले मैं आपको बता दूं, disclaimer is that no recommendation at all. मैं कहीं पर भी कोई भी रिकमेंडेशन नहीं देता हूँ, सिर्फ और सिर्फ एजुकेशनल पर्पज़ का ये वीडियो है और ये मेरा पर्सनल व्यू पॉइंट है। अगर आपको ट्रेड करना है, इन्वेस्ट करना है तो अपना पर्सनल रिसर्च करो, उसके बाद ही कुछ करना, मेरे बातों पे कुछ मत करना। सब्सक्राइब कर दो चैनल को, बेल आइकन प्रेस करके ऑल पे ज़रूर से सेट कर देना। सेकंड चैनल, यहाँ पर भी काफ़ी अपडेट्स आपको मिलते रहते हैं, कभी कई अपॉर्चुनिटीज़, बहुत सारे अपॉर्चुनिटीज़ आपको यहाँ पे मिलती है, यहाँ पर भी आपको ज़रूर से सब्सक्राइब करना चाहिए। टेलीग्राम चैनल आप ज्वाइन कर सकते हो। एंड हाँ, आप सभी को महाशिवरात्रि 2024 की हार्दिक हार्दिक शुभकामनाएं, बहुत बहुत शुभकामनाएं आप सभी को। और टेलीग्राम चैनल आप ज्वाइन कर सकते हो, यहाँ पर भी मैं अपडेट्स लगातार आपको प्रोवाइड करता रहता हूँ। इन सब का लिंक आपको जो है चैनल के अबाउट सेक्शन में नीचे जाओगे तो मिल जाएगा, या फिर आप डिस्क्रिप्शन भी चेक कर सकते हो। TWITTER भी आप अगर चाहो तो फॉलो कर सकते हो। बात करने वाले हम rain industries के बारे में। यहाँ पे आप एक कमेंट देख सकते हो, एक कमेंट आया था which is थोड़ा पहले आया था, दो दिन पहले आया था लगभग। इन्होंने लिखा था hello sir, please review Rain Industries, और यहाँ पे सपोर्ट ले रहा है नहीं ले रहा है, क्या कर रहा है, थोड़ा आप एक्सप्लेन करो। तो यहाँ पे आप, आप भी कमेंट कर सकते हो, आप भी कमेंट करके पूछ सकते हो कि आप इसको अपडेट करो, उसको अपडेट करो। हाँ, मैं मानता हूँ कुछ लोग हैं जो स्टॉक कमेंट करते हैं कि यार आ, इस स्टॉक के बारे में बताओ, उसके बारे में बताओ, तो मैं अपनी पूरी ट्राई करता हूँ जिसको मैं ट्रैक करता हूँ। जैसे मैं एक दो कमेंट अगर आपको दिखाऊँ तो इन्होंने पूछा था एनसीएल के बारे में बताओ, तो मैंने लिख दिया not tracking this stock, I am sorry, but मैं एनसीएल को ट्रैक नहीं करता हूँ, और जिस स्टॉक को मैं ट्रैक नहीं कर रहा हूँ मैं उसके बारे में अगर बताऊँगा, एक, एक मिनट देख करके बताऊँगा, तो दैट इज़ ऑब्वियसली रॉन्ग. मुझे टाइम देना होगा, स्टॉक्स पे टाइम दे करके मुझे अगर रिसर्च करना है तो इसके लिए जो है मैं वीडियो बनाता हूँ और वेरी सिंपल। और अगर मैं टाइम नहीं दे रहा हूँ और मैं आपको एक मिनट देख करके बता रहा हूँ, इसका मतलब सिंपल है कि ये कहीं ना कहीं गलत होने वाला है और मैं गलत चीज़ क्यों ही बताऊँ आपको। तो जो मैंने डिस्कस किया है, मैं कोशिश करूँगा जो मैं ट्रैक करता हूँ मैं पूरा आपको बताऊँ, जो मैं नहीं ट्रैक करता हूँ मैं आपको कह देता हूँ कि I am sorry but मैं नहीं ट्रैक कर रहा हूँ, ठीक है। तो आप भी कमेंट कर सकते हो। स्टार्ट करते हैं हम वीडियो को। यहाँ पे rain industries के बारे में बात करने वाले हैं। वेरी सिंपल सेटअप, यहाँ पे ब्रेकआउट हुआ था, यहाँ पे कंसोलिडेट हो रहा था, लेकिन बीच में गड़बड़ हो गई कि यहाँ पे रिजल्ट आ गया। एंड रिजल्ट ने जो है हमारा जो पैटर्न, एक बहुत बढ़िया पैटर्न बन रहा था, उसको कहीं ना कहीं से ख़राब कर दिया रिजल्ट ने। और रिजल्ट की वजह से लगभग सात आठ परसेंट ये गैप डाउन खुला था और क्लोजिंग भी लगभग आठ परसेंट, सात आठ परसेंट डाउन ही हुई थी। आप देख सकते हो seven point eight three percent down. Okay, उसके बाद क्या हुआ, हल्का हल्का ये धीरे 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 नीचे जा रहा है और अब जो है थोड़ा मोड़ा कंसोलिडेट करने की ये कोशिश कर रहा है। इसमें देखो दो चीज़ें हैं, ठीक है, मैंने दो चीज़ें पहले बताई थी, अब नई दो चीज़ें हैं। सबसे पहला मैंने बोला था देखो एक लेवल ये है सपोर्ट का, दूसरा ये लेवल है, ये इनवैलिड हो गया ड्यू टू यहाँ पे जो है ब्रेकडाउन आ गया, गैप डाउन हो गया। एंड ये लेवल अभी भी इंटैक्ट है, दिस support level which is पहले रेजिस्टेंस था, अब सपोर्ट बन चुका है। मैं आपको वीकली पे जा करके दिखाऊं तो आप देख सकते हो यहाँ पे एक पैटर्न बन रहा था, ठीक है। तो ये पहले जो है रेजिस्टेंस था, उसके बाद जो है यहाँ पे ये सपोर्ट बन जाएगा अब, ठीक है। पहला तो ये हो गया। दूसरा लेवल जो है दिस इज़ ये अराउंड 185 से लेकर के 175 तक, ठीक है। ये लेवल क्यों है? अगर आप इस लेवल में देखोगे तो पहले क्या था, सपोर्ट था, फिर क्या हुआ यहाँ पे फॉल्स ब्रेकआउट हुआ, सस्टेन नहीं कर पाया, नीचे आ गया, फिर resistance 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 and resistance लगातार कंटिन्यूस है। तो अभी जो है अगर आप देखोगे यहाँ पे, अब यहाँ पे सपोर्ट लेने की कोशिश कर रहा है, पहले रेजिस्टेंस था, अब यहाँ पे रुकने की यहाँ पे कोशिश कर रहा है। अब मैं एक्सप्लेन करता हूँ डिटेल में, दो ऑप्शंस हैं मेरे पास, ध्यान से सुनना इस चीज़ को। दो ऑप्शंस है। पहला ऑप्शन इज़ वेरी सिंपल, अगर इस लेवल पे आता है तो एक बहुत अच्छा एवरेजिंग अपॉर्चुनिटी होगा, तो यहाँ पे एक अच्छी ऑप्शन, अच्छा ऑप्शन है एंटर, अगर आप चाहो तो कर सकते हो, नो रिकमेंडेशन, बट एक अच्छा अपॉर्चुनिटी मिलेगा आपको। दूसरा ऑप्शन ये है कि यहाँ पे इस जोन में जब तक है तब तक ये सपोर्ट लेवल है, बट ये जोन सस्टेन करेगा नहीं करेगा ये हमें नहीं पता। तो इसके लिए मैं कंफर्मेशन लूंगा विच इज़ नाइन डेज का मूविंग एवरेज, नाइन डेज का जो ईएमए है मैं इसको थोड़ा यूज़ करूंगा। यहाँ पे आप देख सकते हो लगातार ये नाइन डेज मूविंग एवरेज के नीचे ही है। अब अगर ये नाइन डेज मूविंग एवरेज के ऊपर क्लोज होकर के सस्टेन करता है, मतलब मान लो ये नाइन डेज मूविंग एवरेज है, एक ग्रीन कैंडल बना, ठीक है, ऊपर क्लोज हुआ, दूसरा ग्रीन कैंडल बना, ऊपर सस्टेन हो गया, तो इसको कहते हैं कंफर्मेशन। अगर यही कंफर्मेशन हमें यहाँ पे मिल जाता है तो यहाँ पे जो है फिर यहाँ पे इस जोन में एंट्री की जा सकती है इसको सपोर्ट मान करके। और अगर ऐसा नहीं होता है तो धीरे धीरे नीचे आते आते इस लेवल तक आ ही जाएगा। स्टॉप लॉस हमारा कुछ इस जगह पे है अराउंड 162 64 के आसपास, आप जहाँ पे रखना चाहो, ठीक है। और ये जो है क्लोजिंग बेसिस पे है, डेली क्लोजिंग बेसिस अगर आप कहोगे, इसका मतलब क्या हुआ, सिंपल है, डेली बेसिस पे यहाँ पे क्लोजिंग अगर मिला इस लेवल के नीचे, अगर स्टॉक ऐसे क्लोज होता है तो ही मैं एग्जिट करूंगा, हिट होने पे एग्जिट नहीं करूंगा, ठीक है। मतलब स्टॉक को क्लोज होना होगा तो ही मैं एग्जिट करूंगा, तो इसी को कहते हैं डेली क्लोजिंग बेसिस। बाकी एंड करते हैं अब वीडियो को। वीडियो अच्छा लगा लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना। होप आपको अपने क्वेश्चन का आंसर मिल चुका होगा। यस डेफिनेटली यहाँ पे आप पूछ रहे थे सपोर्ट ले रहा है नहीं ले रहा है, अभी तक तो लेता हुआ दिख रहा है support, but it is not very clear, तो मैं ऑब्वियसली एक कंफर्मेशन का वेट करूंगा ही करूंगा, और कंफर्मेशन मैंने बता दिया है। मिलते हैं किसी और वीडियो में। पहले ही बता दूं disclaimer, this is educational purpose video, किसी भी तरह का कोई रिकमेंडेशन नहीं था। मैं आपसे मिलता हूँ किसी और वीडियो में। जय हिंद एंड thanks for watching.